आप ये जूस देखकर सोच रहे होंगे कि ये कौन सा फ्रूट है ये है एक्चुली जामून जो कि आजकल मार्केट में बहुत इसली अवेलेबल है मैंने सोचा क्यों ने इसकी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर की जाए चलो बनाते हैं जामून का जूस एक्चुली मार्केट में इसको मोलते हैं जामून जल्वा इसके लिए यहां बद लिया है मैंने 1500 ग्राम जामून और एक मौसम भी जामून के उपर जो एक टिप होता है उसको काट लिजे और जामून की भी इस तरीके से कटिंग कर लिजे और इसको रख दीजे तीन से चार गंटे के लिए फ्रीजर में मौसम भी को भी अच्छे से छील लिजे और उसके बीज निकाल दीजे और उसको पीसिस में कट कर लिजे पीसिस में कट करने के बाद मिक्सर के पॉट में डाल दीजे और एक चमज डाल दीजे शक्कर यहाँ पर पीसी हुई चीनी नहीं है मैंने और इस तरीके से इसको अब हम मिक्सर में पीस लेंगे वसंबी के जूस को छान लीजे अब चाहो तो थोड़ा सा पानी भी एड़ कर सकते हो इस तरीके से जूस रेड़ी हो जाएगा जो जामुन हमने फ्रीजर में रखे थे वो इस तरीके से आइस्ट में चेंज हो जाएंगे उनको भी हम मिक्सर के पॉट में डाल देंगे और उसमें अड़ कर दीजी दो चमच शुगर यहाँ पर भी मैंने पिसी हुई ही चीनी लिए और थोड़ा सा पानी अड़ कर दीजी इसको मिक्सी में पीस लीजी फिर से थोड़ा सा पानी अड़ कीजी और इस तरीके से जामुन का जूस रेडी हो जाएगा जामुन के जूस को और मौसंबी के जूस को मिक्स कर दीजे अच्छे से मिक्स कर लीजे यहाँ पर मैंने लिया है एक ग्लास और उसमें डाल दिये हैं थोड़े से आईस क्यूब्स जो जूस हमने रेडी किया था उसको ग्लास में पोर कर दीजे इस तरीके से यह जामुन का जूस रेडी हो गया है है ना बहुत इजी आप लोग सोच रहे होंगे कि जामुन को हमने फ्रीजर में स्टोर क्यूं किया था फ्रीजर में स्टोर करने से जामुन की जूस की थिकनेस बहुत अच्छी आती है तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें चैनल को लाइप करें, सब्सक्राइब करें चैनल देखने के लिए थैंक्यू सो मच